Hello students, print culture and the modern world के बात करेंगे उससे पहले जो modern world है तो उसमें printing media का जो source है, वो क्या है? newspaper, magazine, हमारी textbook और बहुत सारी चीजें के जो print media में involved होती है तो हमारे mind में एक question होता है कि first printed book कहा हुई होगी? तो first printed book technology के जो traces मिले है वो कहां मिले है? चाइना में मिले है means सबसे पहली print culture की जो शरुवाद हुई है तो कहां हुई है? चाइना में तो हम पढ़ेगे print in China Chinese जो लोग है उन लोगों ने hand printing system स्टार्ट की in 594 wooden block printing system was introduced जो paper की जो seed थी को कैसे थीन थी और porous थी इसी वज़े से दोनों साइड उसमें print किया जा सकता नहीं था और उसी टाइम जो Chinese लोग है उन लोगों ने accordion book को क्या किया? इंट्रोडियूस किया चाइना में print spread होने के कोई reason है तो उसमें आता है bureaucratic system bureaucratic system में जो exam ली जाती है civil service examination वो देने के लिए और उसकी preparation करने के लिए बहुत सारी book को read करना ज़रूरी है तो बहुत सारे candidate वो exam को appear करते थे और book को read करने के लिए demand थी book की तो इसी वज़े से चाइना में print culture क्या हुआ expand हुआ और लोगों की demand बड़ी tax book पाने के लिए और Chinese जो लोग है वो अपनी leisure time में कौन से activity करते थे reading activity करते थे जो merchant थे वो भी book read करते थे और उससे वो trade की information निकालते थे और उस time चाइना में fictional story, plays, stories यह बहुत famous थी तो वो book भी वहाँ पे sale होने लगी और जो बड़े घर से आने वाली woman थी उन लोगों ने publish करना start किया on writing में book को जिससे woman की condition लोगों को पता चले चाइना में उसी time mechanical printing press को introduce किया गया और शांगाई जो चाइना का उस time printing culture का hub था जिससेता work for जाइना में को जिसा चाइन है झाले अ, काइना में आने वी उस इनी प्रेशओे innे वहाँ जिससे niez मुप जिससे चाइना का नहाँ इना वहाँ वहाँ उस हम चिसस्त।